नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। bihar के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav की मुश्किलें एक बार फिर से बढ़ गई हैं। Tejashwi Yadav को एक बार फिर से ED ने समन जारी किया है और यह समन उन्हें Land for Job मामले यानी कि रेलवे में नौकरी के बदले जमीन हड़पने के जिन आरोपों से लालू परिवार घिरा हुआ है उस मामले में जारी हुआ है। दरअसल Tejashwi Yadav को पहले ED ने पहले भी समन जारी किया था और उन्हें 22 दिसंबर को पूछताछ के लिए ED के समक्ष पेश होना था, लेकिन Tejashwi Yadav 22 दिसंबर को ED के समक्ष पेश नहीं हुए और इसके बाद अब आज यानी कि 23 दिसंबर को ED ने Tejashwi Yadav को लेकर के एक बार फिर से समन जारी किया है और उन्हें इस बार दिल्ली में पूछताछ के लिए बुलाया गया है। और दिल्ली में Tejashwi Yadav से जो यह पूछताछ होगी, यह पूछताछ उनसे जनवरी के महीने में होगी और इसे लेकर के प्रवर्तन निदेशालय की ओर से bihar के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav को दिए गए ताजा समन में कहा गया है कि 5 जनवरी 2024 को आपको दिल्ली में ED के मुख्यालय में हाजिर होना है और वहां आपसे पूछताछ की जाएगी। दरअसल Land for Job scam की अगर हम बात करें तो यह पूरा का पूरा मामला तब का है जब लालू यादव देश के रेल मंत्री हुआ करते थे। लालू यादव यानी कि Tejashwi Yadav के पिता और राजद के सुप्रीमो लालू यादव वर्ष 2004 से वर्ष 2009 के बीच देश के रेल मंत्री थे और इसी दौरान आरोप लगा कि लालू यादव ने कई लोगों को रेलवे में ग्रुप डी की नौकरी दी और जिन लोगों को नौकरी दी गई उनसे उसके बदले में जमीन लिया गया और ये जमीनें patna सहित अलग-अलग जगहों पर ली गई। इन जमीनों को पहले अलग-अलग बेनामी नामों से लिया गया, बाद में उन तमाम जमीनों का हस्तांतरण लालू परिवार या इनके निकटस्थों के ऊपर कराया गया और उसका पूरा स्वामित्व लालू परिवार के पास आ गया। और इसी को लेकर के Tejashwi Yadav को भी ED ने आरोपित बनाया है और उनके खिलाफ भी मामले में उनका नाम आरोप पत्र में दाखिल किया है। तो इसी को लेकर के अब Tejashwi Yadav से पूछताछ के लिए ED ने उन्हें समन जारी किया है। जैसा मैंने आपको बताया कि पहले यह समन 22 दिसंबर के लिए था और 22 दिसंबर 2023 को ED के समक्ष Tejashwi Yadav को पेश होना था और लेकिन Tejashwi Yadav 22 दिसंबर को दिल्ली में ED के समक्ष पेश नहीं हुए और उसके बाद अब आज यानी कि ED के समन के ठीक अगले दिन 23 दिसंबर को ED ने फिर से Tejashwi Yadav को लेकर के नया समन जारी किया है और उन्हें इस बार 5 दिसंबर को दिल्ली स्थित ED मुख्यालय में हाजिर होना होगा, जहां उनसे पूछताछ की जाएगी। तो एक तरीके से कहा जाए तो bihar के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav की मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही हैं और विशेषकर जो नौकरी के बदले जमीन घोटाला है, इस घोटाले में Tejashwi Yadav, जिनसे कि पहले भी ED ने इसी मामले में पूछताछ की थी, अदालत में भी हाजिर हुए थे, उन्हें एक बार फिर से ED के इस समन के बाद 5 जनवरी 24 को ED के मुख्यालय में जाना होगा और वहां उनसे पूछताछ होगी। तो Tejashwi Yadav से जुड़े हुए इस पूरे मामले में अब उनके खिलाफ जो यह नया समन जारी हुआ है और इसमें अब जो उनसे पूछताछ होगी तो उसमें उनसे किन किन मुद्दों पे पूछताछ की जाएगी और इस घोटाले की तह तक पहुंचने के लिए और कैसे लालू परिवार इस मामले में संलिप्त है, इन तमाम चीजों के राज को उगलवाने के लिए ED आगे आने वाले समय में Tejashwi Yadav के पूछताछ के दौरान क्या-क्या सवाल करती है और क्या-क्या उनकी ओर से जवाब आता है, हम आपको तमाम अपडेट्स बताएंगे। आप हमारे साथ बने रहे News4Nation पे।